हेलो एवरीवान, वेलकम बैक टो मा यूट्यूब चानल साइंग खुशी क्रियेशन्स आज के वीडियो में मैं आप सभी को दश्या माता पूजा के लिए आपको क्या सामगरी चाहिए ये बताने वाली हो तो चलिए शुरू करते हैं तो दश्या माता पूजा विधी के लिए सबसे पहले तो आपको माता की फोटो लेनी है माता की फोटो अगर आपके पास ना हो तो फिर आप एक कागच पे स्वस्तिक बना कर उसके उपर दसटिक की रोली की और दसटिक की काजल की लगा कर ले सकते हैं और कई लोग पीपल के पत्ते पर माता की हल्दी से या चंदन से आकिंती बना कर लेते हैं तो आप वो भी ले सकते हैं फिर हमें एक लोटा जल लेना है, रोली लेनी है तिलक करने के लिए, हल्दी लेनी है हमें क्योंकि ये डोरा लिया जाता है तो उसे रगने के लिए हल्दी लेंगे, या फिर आप हल्दी की गांट भी ले सकते हैं, जो होली को हम जल दिखा कर लाते हैं, इसके बाद हमें माता को चड़ाने के लिए श्रिंगार लेना है तो इस प्रकार से पैकेट बना हुआ आता है वो श्रिंगार का पैकेट और कई बार उसमें प्लास्टिक के चूड़िया आती है इसलिए आप अपने घर से चूड़िया रखें और उन्हें मोली में बान्द कर यह रखें इसके इस प्रकार का दस तार का दस गाठो का डोरा बनाया जाता है तो वो बनाने के लिए हम कच्छा सूट लेंगे इसके बाद जो समान हमें लेना है वो है कुछ फूल आपको माता की पूजा के लिए कुछ फूल लेने है तो जो भी फूल आपके पास हो वो फूल आप पूजा के कापले क्योंकि 10 कहानिया सुननी होती है इसके बाद हम माता की गहने लेंगे तो कुछ इस प्रिकार से आटे और हल्दी मिलाकर गहने और माता के खेल खिलौने मैंने बनाये हैं तो वो हम लेंगे इसका वीडियो भी आपको मेरे चानल पर मिल जाएगा तो वीडियो अच्छा